यूट्यूबर लखन के परिवार में एक बार फिर से कंट्रोवर्सी क्रिएट हो गई है। जब से Kirti Rawat की शादी की तैयारियां शुरू हो रही है, वो रावत विला आई है, तब से लोगों ने उन्हें कमेंट किए कि वो पैसों के लिए रावत विला आई है, जबकि कीर्ति ने इसका जवाब देते हुए कहा था कि मैं पैसों के लिए नहीं आई, सारा सगाई का खर्चा है वो सारांश की फैमिली, लखन और मैं मिलकर उठा रहे हैं, हम इस काबिल हैं कि अपना खर्चा उठा सकते हैं। तो फिर आज जब रिक्की का vlog आया है तो वहाँ पर रिक्की ने एक कमेंट का जवाब देते हुए उसको पिन किया है कि उसने कहा कि सैंडी को सपोर्ट किया कि कुछ लोग पूछते हैं कि सैंडी ने सॉरी क्यों नहीं बोला, सैंडी ने पहले कुछ किया ही नहीं तो वो सॉरी क्यों बोले। पहले इंस्टा पर टारगेट किया गया उसे, फिर कमेंट में पहले सैंडी को चापलूस बोला था और वो क्यों बोले पहले सॉरी। इसमें बड़े और छोटे की बात नहीं है, गलती जिसकी है वो पहले माफ़ी मांगेगा, बिना गलती के मैं सैंडी को माफ़ी नहीं मांगने दूंगा, ना ही झुकने दूंगा। लोग चाहते हैं कि वो सैंडी को सॉरी बुलवाए पहले, तो मैं नहीं होने दूंगा ये, इससे सोसाइटी में गलत मैसेज आएगा कि घर की बहू और बेटी में फ़र्क किया जाता है। नहीं मैडम, कल को लोग है ना अपनी बेटियां देने से पहले या शादी करने से डरेंगे अगर हम ये मैसेज उन तक पहुंचाएंगे तो। यहाँ बहू को इक्वल ट्रीट कर रहा हूँ और जिसमें गलती जिसकी पहले है वो सॉरी बोले, तब मैं बेटियों की शादी जो लोग है वो खुशी से परिवार में करेंगे। मेरी खुद की बहन की कल दूसरों के घर में जाएगी तो मैं भी यही चाहूँगा कि उसको इक्वल ट्रीट किया जाए, बिना गलती के उसके सॉरी नहीं बुलवाया जाए। मैं क्यों अपने होते हुए किसी और की बेटी को बिना गलती के झुकने दूंगा। हर बार सैंडी को ही लोग कमेंट में टारगेट करते हैं और फिर डिलीट कर देते हैं। जिस दिन ये सैंडी का नाम लेना बंद कर देंगे मैं चुप हो जाऊंगा, ये कहा है रिकी ने। फिर और भी कहा है कि मैं बहुत जल्दी लोगों के सारे डाउट्स है वो क्लियर कर दूंगा। समझदार बच्चे मम्मी को दस लोगों के सामने क्या गाली दे कर गए हैं और कौन कभी हेट कमेंट्स है वो डिलीट नहीं करता और हेट कमेंट के स्क्रीनशॉट मांगकर उस पर खुश होता है। ये सब किया है कमेंट रिक्की ने। रिक्की ने आज बहुत सारे लोगों के कमेंट के जवाब दिए हैं। एक ने किसी ने कहा कि क्या दिन आ गया है, आप घर के मैटर को बाहर लेकर आ रहे हो, तो आप ऐसा मत करो, कंट्रोवर्सी फिर से स्टार्ट हो जाएगी। तो रिक्की ने इसका भी जवाब देते हुए कहा कि उस दिन लोगों का दिमाग खराब हो गया है, कोई उन्हें टच भी करे तो वो सोशल मीडिया पर आकर बता देते हैं और ड्रामा कर देते हैं रोने का। सारी कंट्रोवर्सी हमेशा से वही स्टार्ट करते हैं और फिर विक्टिम कार्ड खेलते हैं। बट मेरे सामने इस बार उनका कार्ड नहीं चलेगा, उनके झूठ जब चाहूँ मैं तब एक्सपोज कर दूंगा, लेकिन घर वाले हैं इसीलिए शर्म कर रहा हूँ, उनकी तरह बेशर्म नहीं। उन्होंने मम्मी पापा की इतने सारे लाखों लोगों के सामने बेइज्जती की है, वैसे मैं उनकी बेइज्जती नहीं कर सकता। मैं सच्चा हूँ इसलिए किसी से नहीं डरता हूँ। कितने भी फॉलोअर्स या उनके सब्सक्राइबर हैं उनको सपोर्ट कर ले, मैं पीछे नहीं हटूंगा, मैं सभी चीज़ों का जवाब दूंगा। ये सब जवाब दिए हैं रिक्की ने। ये लोग कह रहे हैं कि आप नीतू को टाइम, उस नीतू के टाइम पर आप कहाँ थे जब उसके लिए वीडियो में भम्मू के थ्रू कुछ ना कुछ बोला जा रहा था। लोगों ने रिक्की से कहा कि आपने नीतू को सपोर्ट क्यों नहीं किया, आपने नीतू के साथ नहीं दिया और नीतू के फेस पर आपके वाईटी थंबनेल पर स्टिकर क्यों लगाए थे, ये सब जानना चाहते हैं इंस्टा वाले भी, इसका भी जवाब दो। तो क्यों मतलब उस टाइम पे आपने नीतू का साथ नहीं दिया था, ये भी रिक्की के से सवाल पूछे लोगों ने। तब रिक्की ने इसका भी जवाब दिया, जब मेरी मम्मी के लिए स्नैपचैट पर झूठी वीडियो बनाई गई, हमें इनवाइट नहीं करा और वो फेक है, तब लोग कहाँ थे? जब मम्मी पापा को ब्लॉक करा गया तब लोग कहाँ थे? जब पहले उन्होंने सारे रील्स और वीडियो डिलीट की अपने यूट्यूब और इंस्टा पर से, तब लोग कहाँ थे? पहले इन क्वेश्चंस का जवाब लेके आओ, फिर मुझसे कोई और सवाल करना। क्योंकि जो वीडियोस की बात आई थी तो उस टाइम पे रिक्की ने कहा है कि मम्मी के साथ जो भी वीडियो थी वो उन्होंने ही डिलीट करवाई है। तो ये सब मतलब आज रिक्की के ब्लॉग में लोगों ने भर भर कर कमेंट किया। कुछ लोग चाहते हैं कि आप एक वीडियो बनाओ जिसमें आप सारे डाउट्स हैं वो क्लियर कर दो, ताकि हर रोज़ ये बातें ना हो। जबकि रिक्की ने कहा है कि टाइम आने पर कर दूंगा, पर यह है कि अभी परिवार का काम है इसलिए मैं इन सब चीज़ों से नहीं डरता। तो किसी ने कमेंट किया है कि भैया it is true that your parents will not contribute to your sister wedding because जब बर्थडे पर एक्सपेंसिव गिफ्ट और कैश दिए तो वो शादी में क्यों नहीं देंगे। तो मतलब ये लोगों ने कमेंट किया है कि यहाँ कीर्ति ने बताया कि मेरी सगाई का सारा खर्चा है वो लखन और मैं खुद उठाएंगे या सारांश की फैमिली उठा रही है। तो इस पे भी लोग जानना चाहते हैं कि क्यों आप लोग कंट्रीब्यूट नहीं कर रहे। तो अभी दो दिन पहले की बात है कि रिक्की ने बताया कि मम्मी पापा से बात हुई थी और कीर्ति दीदी भी वहीं थी, उसने बोली थी यही बात और उसने बोला मुझे गिफ्ट मत देना, गिफ्ट की जगह बहुत सारे कैश दे देना। मम्मी पापा ने कहा ठीक है, शादी तो हम करेंगे ही और गिफ्ट की जगह तुम्हें कैश दे देंगे। तो ये बात लखन मतलब रिक्की ने बताई है कि कीर्ति ने खुद कहा है कि उसे गिफ्ट नहीं चाहिए, आप उसे कैश दे देना ताकि उसकी जो सगाई है वो अच्छे से हो जाए। तो ये सब बताया है। अब उनको लग रहा है कि कीर्ति झूठ बोल रही है या रिक्की झूठ बोल रहा है। फ्रॉम वेयर ऑल your जो controversy started, who was the one start this controversy. अब किसी ने कहा है कि ये कंट्रोवर्सी सबसे पहले स्टार्ट किसने की है, आप ये भी जवाब दो। It started when Sandy uploaded a vlog on the same day before them which they also did before, but Sandy is too nice to reach on such thing. This was the only issue and they created a controversy about it by crying and making people emotional that I am quitting vlogging and all this the starting जो कभी किसी ने नहीं बताई। मतलब इसका मतलब है कि लखन और नीतू ने पहले ये कंट्रोवर्सी स्टार्ट की थी, सैंडी ने नहीं की, ये कहना है रिक्की का। और फिर सैंडी को टारगेट करा गया, इंस्टा पर चापलूस बोला गया और फिर कमेंट में कुछ लोगों की मम्मी से अपनी आपसी लड़ाई थी पैसों को लेकर, वो भी कंट्रोवर्सी में घुस गए और टीम बना ली उनके अगेंस्ट। मतलब ये सब कहना है रिक्की का कि मतलब कंट्रोवर्सी सैंडी ने स्टार्ट नहीं की, इसलिए शायद रिक्की है वो सैंडी को सपोर्ट कर रहा है। भैया क्या इमेज बना रही है आपकी कि आप उसे पैसे लेते नहीं देख सकते, यहाँ वो मतलब आप उनका साथ दे रहे हो। आपको दो दिन में हीरो बना देंगे और नहीं दिया तो नीचे गिरा देंगे, चाहे उसके लिए कुछ भी लिखना पड़े। दिखा आग लाइन पर कहती है कि बाद में पाई इन्वॉल्व हो जाएंगे, कहाँ नहीं सकती तो बता आपको क्यों बदनाम कर रही हैं। इनका मतलब है कि वो आपको पाई को इन सबको बदनाम कर रहे हैं। एक बार पैसे लेंगे सगाई के लिए, उसके बाद वापस से वही आपको वापस इंस्टा पर या यूट्यूब पर आपको गालियाँ दिलवानी शुरू कर देंगे। उनकी इज्जत मतलब ये सब कमेंट कर रहे हैं रिक्की से। मैंने तो खुद उसे पैसे दिए थे जब उसने ज़रूरत थी सैलरी देने के लिए, जो आज तक मुझे वापस नहीं दिए और ना मैंने मांगे, मुझे क्यों प्रॉब्लम होगी। मतलब रिक्की ने बताया कि यदि पाई भम्मू कुछ पैसे देते भी हैं तो इससे प्रॉब्लम नहीं है उसे। रिक्की पैसों का लालची होता तो बिना सोचे नीतू की टीम में चाहे जो खूब यूट्यूब से पैसे चाप छाप सकता था। लोगों का कहना है कि यदि रिक्की लालची होता तो वो नीतू और लखन का साथ देता, क्योंकि वहाँ पर उसे खूब सारे पैसे मिलते। तो इसका जवाब भी रिक्की ने दिया है। कंट्रोवर्सी के टाइम सब लोग मुझे उनके साथ देखना चाहते थे और मैं जनता मैं जानता था कि अगर मैं उनके साथ हो जाऊंगा तो लोग भी प्यार करेंगे, मेरी वीडियोस पाँच से छः लाख पर व्यू आएंगे। ये रिक्की ने कहा है कि यदि मैं उस टाइम लखन और नीतू का साथ देता तो मेरे व्यू भी अच्छे आते, मैं भी करोड़ों में छाप सकता था, लेकिन मैंने उस टाइम भी सच्चाई का साथ दिया और मुझे गालियाँ भी पड़ी थी। खुद देख लो यार, मुझे अकेले के लिए उन्होंने क्या क्या करना पड़ रहा है। इतने लोगों को सपोर्ट, मतलब इतने सारे उनका सपोर्ट है लखन और नीतू को, उन सब का जवाब मैं अकेला दे रहा हूँ। दीदी आज फाइटिंग वुमेन बनी हुई है। कुछ लोगों ने कमेंट कीर्ति के लिए किया है कि कीर्ति है वो तुरंत जाकर रिप्लाई दे देती है, हर मैसेज का उसकी नज़र रहती है और वो तुरंत आपके खिलाफ है वो भड़का देती है। मतलब अब फिर इस चीज़ का जवाब भी दिया है रिक्की ने। रिक्की ने कहा है कि अब वो शादी का विक्टिम कार्ड खेल रही है और दो दिन पहले ही मैंने फ़ोन पर कहा था कि मैं भी तेरी शादी में कंट्रीब्यूट करूँगा, तो उसने कहा था हाँ कर लेना। अभी मतलब ये है फिर बखान कर रही है कि नीतू और लखन ही मेरी शादी में कर रहे हैं, तो इसका मतलब है निकी रिक्की ने ऑफर किए थे उसको कि मैं भी तेरी शादी में एज ए ब्रदर कंट्रीब्यूट करूँगा। भैया जब आप थाईलैंड गए थे तो आपने लखनीत और कीर्ति को जो क्यों नहीं बताया, कीर्ति दी को क्यों नहीं बताया? उन्होंने vlog से पता चला, कीर्ति दी ने बोला है उसमें, प्लीज़ रिप्लाई करो। कीर्ति दीदी से भी ये भी पूछो कि जब वो घर से गई थी तो किसको बता के गई थी कि और क्या बोल के गई थी। मतलब ये लोग जानना चाहते हैं कि जब वो थाईलैंड गया था तो उसे छोड़ने के लिए लखन कीर्ति कोई भी नहीं आए थे, वो क्यों नहीं आए? तो ये कीर्ति ने जवाब दिया होगा वहाँ पर कि उसको पता ही नहीं था, vlog से पता चला कि रिक्की थाईलैंड चला गया है। तो ये कीर्ति फिर रिक्की ने भी कहा है कि वो किसको बता कर गई थी।